हर हर महादेव दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज की वीडियो में हम सुनेंगे शिप महापुरान श्रीवाय निय सहता प्रथम खंड पूर्वार्ध्या का उन्नीसवा अध्याय वीरगण का यज्य में जाना रिशीगण बोले हे वायुदेव प्रजापती दक्ष्तों धर्म के कारे में लगकर महायग्य कर रहे थे फिर भगवान शिफ ने उनका यग्य क्यों भंग किया कृपा कर इस कथा को बताईए तब रिशीगणों के जिग्यासा शांत करने के लिए वायुदेव बोले हे रिश प्रजापती दक्ष ने अश्वमेग यग्य का आयोजन किया उस यग्य में वसू मरुदगण अश्विनी कुमार पित्र आदित्य विश्नु आदी सभी देवता एयं रिशिम मुनियों को अमंत्रत किया परंतु भगवान शिव को नहीं बुलाया जब परम शिव भक्त भगवान शिव को क्यों आमंत्रत नहीं किया गया वह पोजनियों के भी पोजनिया है फिर तुम उनका पोजन क्यों नहीं कर रहे हो ददीची रिशी के इन वचनों को सुनकर दक्ष बोले हे ब्रम रिशी यहां 11 रुद्र तो उपस्तित हैं और अन्य रुद्रों को हम नही जानते इस यग्य की अधिश्ठाता श्री हरी विश्णु है तब क्रोधित ददीची यग्य को छोड़ कर चले गए उदर भगवान शिव ने यह जानकर कि उनकी प्रानवनलबा का यग्य में अपमान हो रहा है वीर भद्र नामक गण को उत्पन किया वीर भद्र हाथ तुम अपने योद्धाओं के साथ प्रजापती दक्ष के यग्य में जाओ और यग्य का विद्वंश कर दो फिर दक्ष को भी नश्ट कर देना देवादी देव की यह आग्या पाकर वीर भद्र ने अपने शरीय से हजारों करोडों गण उत्पन किये फिर आनंद पूरु और यग्य का विद्वंश करने के लिए सेना सहित चल पड़ा ओम नमस्षिवाएं